प्रिय व्यूअर्स, ये SANSKRITI IAS यूट्यूब चैनल का PT think and solve programme है। इस प्रोग्राम के अंतर्गत प्रत्येक दिन upsc और स्टेट पीसीएस से संबंधित पांच प्रश्न व्याख्या सहित उत्तर के साथ आपको दिए जाएंगे। हमें आशा है कि ये प्रोग्राम आपकी तैयारी में मददगार साबित होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के अपने प्रश्नों की श्रृंखला को। पॉक्सो संशोधन विधेयक 2020 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, इसमें गर्भपात की अधिकतम समय सीमा 24 सप्ताह निर्धारित की गई है। दूसरा, यह विधेयक यौन शोषण से पीड़ित नाबालिग को गर्भपात के लिए अधिकतम समय सीमा का प्रावधान नहीं करता है। तीसरा, पॉक्सो विधेयक के अतिरिक्त जाकर केरल उच्च न्यायालय ने 28 सप्ताह तक गर्भधारण की हुई यौन शोषण की पीड़िता को गर्भपात की अनुमति दी है। उपयुक्त में से कौन से कथन सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी एक दो और तीन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी। पॉक्सो विधेयक 2020 में गर्भपात की अधिकतम समय सीमा 24 सप्ताह तक निर्धारित की गई है। यह सीमा यौन शोषण से पीड़ित नाबालिगों तथा मानसिक रूप से अस्वस्थ महिलाओं के लिए एक ही है। हाल ही में केरल उच्च न्यायालय ने 16 वर्षीय नाबालिग बच्ची को 28 सप्ताह तक गर्भ धारण करने के पश्चात भी गर्भपात करने की अनुमति दी है। यह निर्णय न्यायालय द्वारा पीड़िता के मानसिक स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए तथा चिकित्सा बोर्ड द्वारा सुरक्षित गर्भपात करा पाने की रिपोर्ट के आधार पर दिया गया है। बढ़ते हैं अपने दूसरे प्रश्न की ओर। समुद्री सुरक्षा पर चौथे पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, इस सम्मेलन का आयोजन भारत ने ऑस्ट्रेलिया तथा इंडोनेशिया के साथ मिलकर चेन्नई में किया। दूसरा, यह सम्मेलन समुद्री सुरक्षा सहयोग के विभिन्न मुद्दों पर खुले संवाद के माध्यम से उपयोगी सुझाव प्राप्त करने हेतु आयोजित किया जाता है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक ना ही दो। सही उत्तर है ऑप्शन सी। फरवरी 2021 में भारत ने चेन्नई में ऑस्ट्रेलिया तथा इंडोनेशिया के सहयोग से चौथा पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन का आयोजन किया है। इस सम्मेलन की शुरुआत वर्ष 2015 में की गई थी। इसका उद्देश्य सभी भागीदार देशों के बीच समुद्री सुरक्षा को लेकर खुले संवाद के साथ उपयोगी सुझावों को प्राप्त करना है। देखते हैं आज के अपने अगले प्रश्न को। केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय रेल प्लान जारी किया है। इसके संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? ए, रेलवे की परिवहन लागत को वर्ष 2030 तक लगभग 30% तक कम करना है। बी, कुल कार्बन उत्सर्जन को वर्ष 2030 तक शून्य स्तर तक लाना है। सी, ए और बी दोनों कथन सत्य हैं। डी, रेलवे को सभी ट्रैकों का वर्ष 2026 तक पूर्ण विद्युतीकरण करना है।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी। केंद्र सरकार ने 21-22 के बजट में राष्ट्रीय रेलवे प्लान की घोषणा की है। इस प्लान में कहा गया है कि भारतीय रेलवे की कुल परिवहन लागत को 30 प्रतिशत तक कम करना है। इसके साथ ही कुल कार्बन उत्सर्जन को भी शून्य स्तर पर लाना है। रेलवे के सभी ट्रैक का वर्ष 2024 तक विद्युतीकरण करना, रेलवे की गति को वर्तमान के 22 किलोमीटर प्रति घंटा से बढ़ाकर 50 किलोमीटर प्रति घंटा करना है। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। नैरोबैंड इंटरनेट ऑफ थिंग्स के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह भारत में विश्व का सबसे बड़ा सैटेलाइट आधारित एनबीआईओटी नेटवर्क है। दूसरा, इसकी स्थापना भारत संचार निगम लिमिटेड द्वारा स्काईलोटेक इंडिया की मदद से की जाएगी। तीसरा, एनबीआईओटी तकनीक बड़ी संख्या में सेलुलर उपकरणों को बिना मानक मोबाइल नेटवर्क कवरेज के डाटा भेजने में सक्षम बनाती है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? ए केवल एक और तीन, बी केवल दो और तीन, सी केवल एक और दो, डी उपरोक्त सभी। सही उत्तर है ऑप्शन डी। हाल ही में भारत संचार निगम लिमिटेड ने देश में विश्व के सबसे बड़े सैटेलाइट आधारित एनबीआईओटी नेटवर्क को स्काईलोटेक के साथ मिलकर शुरू करने की घोषणा की है। Narrowband internet of things 3GPP द्वारा विकसित low power wide area network radio प्रौद्योगिकी मानक है, जो सेलुलर उपकरणों तथा सेवाओं की एक विस्तृत श्रृंखला को संचालित करने में सक्षम है। एनबीआईओटी तकनीक है जो बड़ी संख्या में सेलुलर उपकरणों को बिना मानक मोबाइल नेटवर्क कवरेज के डाटा भेजने में सक्षम बनाती है। यह लाइसेंस प्राप्त आवृत्ति स्पेक्ट्रम का उपयोग करता है, जिसमें अन्य उपकरणों का हस्तक्षेप नहीं होता है। यह अधिक विश्वसनीय डाटा हस्तांतरण को प्रत्याभूत करता है। इस प्रकार उपरोक्त सभी कथन सही हैं, इसलिए इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी। देखते हैं आज के अपने अंतिम प्रश्न को। कोच राजबोंगशी समुदाय के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह पूर्वोत्तर भारत के असम राज्य का एक समुदाय है। यह मूल रूप से ब्रह्मपुत्र नदी घाटी के निचले हिस्से में निवास करता है। दूसरा, यह मध्यकाल में कामतापुर क्षेत्र पर शासन करने वाला प्रमुख समुदाय था, जिसमें असम, पश्चिम बंगाल और निकटवर्ती प्रदेश शामिल थे। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक ना ही दो। सही उत्तर है ऑप्शन सी। राजबोंगशी या कोच राजबोंगशी असम का एक समुदाय है जो कामता साम्राज्य से संबंधित है। मध्ययुगीन समय में कामतापुर क्षेत्र पर शासन करने वाला यह प्रमुख समुदाय था, जिसमें असम, पश्चिम बंगाल तथा निकटवर्ती प्रदेश शामिल थे। ये लोग मूल रूप से ब्रह्मपुत्र नदी घाटी के निचले भाग में निवास करते हैं। आजादी के बाद कूच बिहार रियासत पश्चिम बंगाल का हिस्सा बन गई है। वर्तमान में कोच राजबोंगशी असम, मेघालय, पश्चिम बंगाल, बिहार के साथ साथ बांग्लादेश, नेपाल और भूटान के कुछ हिस्सों में पाए जाते हैं। इस प्रकार उपरोक्त सभी कथन सही हैं, इसलिए इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी।